अगर आपका भाई प्रधान मंत्री होता तो तो क्या आप पतंग देच रहे होते क्या फिर पेट्रोल पंपर, अटेंडेंट क्या किसी गौशाला में हेलपर होते अगर आपका पेटा प्रधान मंत्री होता तो क्या आप लाइन में पैसे लेने के लिए खड़ी होती है जरा सोचिए मैं विक्रम बजाज फिर एक बार लेकर आया हूँ खबरों के पीछे का रिसर्च और सच इस देश में परिवार में एक बंदा पॉलिटिक्स में जाए तो परिवार में दूर दूर तक सारे के सारे पैसो के धेर में खिलते है तबी आज हमारे पास हैं एक ऐसे नेता जो देश की सियासत की सबसे उची कुर्सी पर बैठे है लेकिन उनका परिवार कैसी आम जिंदगी जी रहा है नरेंद्र मोधी के बड़े भाई सोम भाई मोधी खुद तो मानते हैं कि वो नरेंद्र मोधी के भाई है पर उन्हें पता है कि प्रधान मंत्री के लिए सिर्फ सवा सो करोड देश पासियों में से एक है चोटे भाई पंकज भाई गुजरात सरकार के माहिती विभाग में साधारन सी नौकरी करते हैं दूसरे बड़े भाई अमरुद भाई एक प्राइवेट कमपनी में फिटर के तौर पर रिटायर हुए हैं आज भी उनके परिवार में से किसी ने एरोप्लेन अंदर से नहीं देखा मोधी जी के दूसरे छोटे भाई प्रहलाद मोधी एक फेर प्राइस शॉप चलाते हैं उनकी 95 साल की माता जी थी माता जी नोडबंदी के बाद पैसे निकालने के लिए खुद लाइन में खड़ी दिखी थी अब जब हम छोटे थे तो हमारा गुजारा करने के लिए बे अडोस पडोस के घरों में बरतन साप करना, पानी भरना, मदूरी करना आप कल्प ना कर सकते हैं कि माने कितना कश्ट उठाय हो नरेद्र बोदी के चचेरे भाई, अशोक भाई, आठबाई चार फीट के किराय की दुकान में पतंग, पटाके और नाश्टे बेचते हैं बोड़े चचेरे भाई, भरत भाई, एक पेट्रोल पंपर अटेंडेंट है और उनकी पत्मी, रमीला बहन, बोड़नगर के अपने छोटे से घर में ही खाने का सामान बेचती है मेरे देश वासियों, मैंने गर, परिवार, सब कुछ देश के लिए छोड़ा है पीसरे चचेरे भाई, चंद्रकांथ, एक गौशाला में बतोर हेलपर काम करते हैं चोथे चचेरे भाई, अर्विन भाई, एक स्क्राप डीलर है जबकि पाँच में चचेरे भाई, भोगी लाल ग्रॉसरी शॉप चलाते हैं चाशा कांती लाल और जहनती लाल, रितायर टीचर्स हैं जहनती लाल की बेटी, लीना की शादी, एक बस कंड़क्टर से हुई है मतलब की देश के प्रदान मंत्री का जीजा, एक बस कंड़क्टर है परिवार को मोदी जी पर बड़ा गर्व महसूस होता है लेकिन उन्होंने इस बात का कभी गलत इस्तमाल नहीं किया अब जरा सोचिए, दूसरी तरफ है यूपी के मुलाइम सिंग यादव और अखिलेश यादव परिवार जो सत्ता की खींचतान में अपने स्टेट, अपने लोग, अपनी जिम्मेदारियां और अपना होश तक पूल चुके है गांधी परिवार, जिसने अपने परिवार वाद से कितना बड़ा पॉलिटिकल इमपायर खड़ा किया और बिहार के लालू प्रसाद भी और वो खर्बों के खुटाले कर अपने खांदान को माला माल करते आए हैं कश्मीर में भी लोगों का जो हो ना हो भो हो लेकिन अबदुल्ला परिवार के एश और आराम में बोई कमी नहीं आई अब जरा सोचिए नरेंद्र मोदी ऐसे कैसे प्रधान मंत्री है जो इतने बड़े पत्पर होने के बावजूद अपने परिवार के लिए कुछ नहीं करते हैं क्यों जवाब साफ है ये 25-50 लोग नहीं बलकि सवा सौ करोड भारतिय ही उनका परिवार है जरा सोचिए क्या देश को ऐसा निस्वाद प्रधान मंत्री कभी मिला है क्या तो कभी मिलेगा ये जरा सोचिए